बोट मॉर्निंग दोस्तों, आज कन्वर्ट करेंगे, किलो मीटर इन्टू मीटर और सेंटी मीटर इन्टू मीटर ठीक है? आए इसको देखते हैं कि कन्वर्ट कैसे करते हैं? आपको याद रखना है, क्या याद रखना है? मीली सेंटी डेसी मीटर डेका हेक्टो किलोमेटर यह आपको याद होना चाहिए अब इसको किस परकार लिखते हैं इसको इस परकार लिखते हैं ठीक है देखें इसको लिखने का तरीका ऐसे है आप भी इसको ऐसे कॉपी में नोट कर लीजे आपको इसको याद रखना पड़ेगा कैसे मीली सेंटी डेसी मीटर डेका हेक्टो किलोमेटर जब उपर से नीचे आएंगे तो भाग करेंगे और नीचे से जब उपर जाएंगे तो बड़े को जब छोटे में करेंगे तो गुना करेंगे ठीक है इसका यही फंडा है छोटे को जब बड़े में लाएंगे तो भाग करेंगे बड़े को जब छोटे में लाएंगे तो गुना करेंगे और आप ऐसे भी याद रखते हैं छोटा चीछ को किसी में बड़ा करते ह तो भाग ही करते हैं अब बड़े को जब छोटे मिलाते हैं तो गुना ही करते हैं यह बेसिक से हम करते आ रहे हैं ऐसा ठीक है अब देखें किलो मीटर को मीटर में चेंज करना है किलो मीटर इंटू मीटर तो क्या करना है एक दो तीन तीन जूरू मतलब एक हजार भाग कीलूमीतर को के rer do sir diabetes में कितना मीटर तक पहुंकरительно कितना दस आ रहा है 2 2 3 तो 3 0 zaaram खीख दूसरा है सेंटीमिटेर इंटुट मेंतर मतलब में मिटर में कि मसम हैं मतलब उपर से नीचे आरहा है मतलब हमको भाग करना है फ्कितना से भाग करना है एक दो एक सोरू तो इसको सेंटीमीटर को मीटर में कनवर्ट कर गया है वन बाइ हांडेट भाग कर दी तो क्या हो जाएगा 0.01 मीटर बस यह दो अब आपको हम बताए तो दो कोश्चन लेकिन आपको सारा अब कनवर्ट पूरा याद हो गया आपको मिली मीटर से मीटर में कहे तो पता है सेंटीमीटर से मीटर में कहे तो पता है डेसी मीटर से मीटर में कहे तो पता है किलोमीटर से मीटर में कहे तो पता है हेक्टोमीटर से सेंटीमीटर में कहे तो पता है तरह कोश्टन सॉल्व हो जाए यह आपका मीटर के लिए पूरा हो गया मीटर यूनिट के लिए यह पूरा हो गया मतलब कनवर्ड पूरा आता है आपको अब आपको मीटर में कहीं नहीं फसना है अब एक ग्राम का बच गया और दूसरा लिटर के लिए बच गया उसको दूसरे वीडियो में हम लोग कंक्लूड कर लेंगे धन्यवाद